आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ affordable three B H K smart home greater Mohali में। अपार्टमेंट मैं आपको दिखाऊं उससे पहले आप देखिए glimpse. Hello everyone, this is me Jolly, welcome back to our channel Tricity Property Guru. Guys, आज का जो प्रोजेक्ट है उसकी लोकेशन की बात की जाए तो ये आपका सेक्टर एक सौ चौबीस ग्रेटर Mohali में लोकेटेड है। प्रोजेक्ट आपका दो सौ फीट वाइड रोड पर रहेगा जो कि आपका फर्दर फेज सिक्स की तरफ जाता है। कनेक्टिविटी की बात की जाए तो P R seven and N H twenty one project से आपके सिर्फ और सिर्फ वन मिनट के डिस्टेंस पर रहेंगे। That means आपको सभी neighbouring cities and neighbouring states like Punjab, Haryana, Himachal Pradesh सभी जगह से आपको यहाँ से डायरेक्ट एक्सेस मिलेगा। अब मैं बात करूं near by places and hotspots की तो V R Punjab mall, C G C college, Chandigarh university, Max hospital सबके सब प्रोजेक्ट से सिर्फ आपके चार से पाँच मिनट के ड्राइविंग डिस्टेंस पर रहेंगे। सो गाइज, ये तो थी लोकेशन कनेक्टिविटी हमारी। ये जो आज का जो मैं आपको अपार्टमेंट दिखाऊंगी ये आपके एक सौ अठारह गज के साइज में बना हुआ है एंड ये थ्री बी एच के अपार्टमेंट है। तो चलिए अब शुरू करते हैं हम video. So guys, this is the entry gate of the apartment. ये आपका जी प्लस टू कॉन्सेप्ट पर बेस्ड रहेगा। साथ ही साथ एक फ्लोर पर आपके दो अपार्टमेंट रहेंगे जिन्हें कि आप स्टेयरकेस से एक्सेस कर सकते हैं। एंड इसी के साथ मैं आपको लेकर चलती हूँ अपार्टमेंट के अंदर। और अब मैं आ गई हूँ आपके Smart Home के अंदर, जिसमें कि आपकी एंट्री होगी थ्रू this door, जहां आपको डिजिटल लॉक का फीचर मिल रहा है एंड एंट्रेंस के बिल्कुल साथ ही रहेगा आपका drawing area. So this is your drawing area. Drawing and dining combined अगर मैं इसके साइज की बात करूं तो ये आपका रहेगा इक्कीस इंटू बारह स्क्वायर फीट के एरिया में, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको एरिया यहाँ पर मिल रहा है। काफ़ी स्पेशियस साइज में आपको ड्राइंग एंड डाइनिंग एरिया मिल रहा है। यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ इन्होंने फिलहाल फाइव सीटर सोफा सेट लगाया हुआ है, बट उसके बाद आप देखिए कितना सारा यहाँ पर स्पेस बच रहा है। इन्होंने अच्छे से सिटिंग एरिया बनाया हुआ है, बट उसके बावजूद भी काफ़ी ज़्यादा स्पेस बच रहा है हमारे ड्राइंग एंड डाइनिंग एरिया में एंड बहुत ही अच्छा यहाँ पर स्पेस बच रहा है। विद that आप टाइलिंग देखें तो जैसे ही आप यहाँ पर ये टाइलिंग देख रहे हैं सेम एज it is आपकी यहाँ पर टाइलिंग रहेगी। सो गाइज, ये तो था आपका ड्राइंग एरिया, जिसके बिल्कुल एडजेसेंट रहेगा आपका dining area. And here is your dining area. यहाँ अगर हम देखें तो इन्होंने सिक्स सीटर डाइनिंग टेबल लगाई हुई है। तो ये रहेगा आपके डाइनिंग टेबल का स्पेस, जहां आपके पास फिर से काफ़ी ज़्यादा स्पेस बच रहा है। यहाँ पर इन्होंने अच्छे खासे साइज में एक डाइनिंग टेबल लगाई हुई है। एंड if you want, अगर आपके घर में ज़्यादा मेंबर हैं तो आप इसको बढ़ा भी सकते हैं क्योंकि स्पेस अभी भी बच रहा है।
So guys, ये तो था हमारा ड्राइंग एंड डाइनिंग एरिया जो कि काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस मिल रहा है आपको। बहुत ज़्यादा यहाँ पर स्पेस है, इन्होंने काफ़ी फर्नीचर यहाँ पर ऑलरेडी लगा रखे हैं, बट उसके बाद भी आपके पास बहुत ज़्यादा स्पेस बच रहा है। उसी के साथ अगर हम देखें फॉल सीलिंग, तो फॉल सीलिंग जैसी आप देख रहे हैं सेम एज it is आपको मिलेगी विथ सीलिंग लाइट्स। एंड अब मैं आपको लेकर चलती हूँ हमारी मॉड्यूलर किचन में। And here we are in our modular kitchen. सबसे पहले मैं आपको इसका साइज बता दूं तो ये आपका रहेगा सात बाई बारह स्क्वायर फीट के साइज में, जो कि बहुत अच्छा साइज है। एंड अब हम बात करें किचन की, तो आपको जैसे यहाँ पर आप ये किचन देख रहे हैं इस वीडियो में, जैसे आप किचन देख रहे हैं सेम एज it is आपको ये किचन मिलेगी, कोई चेंज नहीं होगा, कोई डिफरेंस नहीं होगा। जैसे आप ये कैबिनेट्स देख रहे हैं सब कुछ सेम एज it is रहेगा। यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो आपको देखिए यहाँ पर ये अलग से एक आ, यहाँ पर ये स्टोरेज का एरिया बना के दे रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्टोरेज का एरिया ये आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो सेम ऐसा ही स्टोरेज का एरिया आपको मिलेगा। एंड जितने भी आपके जो कैबिनेट्स हैं वो सबके सब आपके हाइड्रोलिक ओपनर्स के साथ रहेंगे। एंड जो नीचे के जो कैबिनेट्स आप देख रहे हैं ये सबके सब आपके सॉफ्ट क्लोजर के साथ रहेंगे। सो, काफ़ी ज़्यादा अच्छा स्पेस है। एंड इधर देखें तो आपको एक बहुत ही अच्छे साइज में एक विंडो भी मिल रही है, जिससे कि आपके किचन में कभी भी आपको सफोकेशन फील नहीं होगा। यहाँ से आपकी क्रॉस वेंटिलेशन होती रहेगी। एंड यहाँ पर मिल रहा है आपको double sink with with two faucets actually. So guys, मैं आपको ड्राइंग, डाइनिंग एंड किचन दिखा चुकी हूँ। अब मैं आपको लेकर चलती हूँ हमारे बेडरूम नंबर वन में। And here we are in our bedroom number one which is this. देखें तो काफी ज्यादा खूबसूरत बेडरूम है ये, इन्होंने बहुत ही ब्यूटीफुली इसे डिजाइन किया है। बहुत ही प्यारा सा एक बेड है, कबर्ड है, बहुत ही अच्छे साइज में यहाँ पर एक विंडो है। उसके बाद भी आप देखिए काफी ज्यादा स्पेस यहाँ पर बच रहा है मूवमेंट के लिए। आप you know चाहें तो इस बेडरूम को अपना ऑफिस स्पेस बना सकते हैं या फिर इसे रेंट आउट भी कर सकते हैं। अगर रेंट आउट नहीं करना तो इसे गेस्ट बेडरूम की तरफ भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर एक इन सब चीज़ों का एक प्लस पॉइंट ये है कि यहाँ पर आपको एक ना सेपरेट एंट्री मिल रही है, तो अगर आपके गेस्ट हैं तो गेस्ट के लिए भी ये ईजी पड़ेगा। विद that अगर ऑफिस स्पेस या आप रेंट आउट कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये बहुत अच्छा पड़ेगा। यहाँ पर आपको एक सेपरेट एंट्री मिल रही है, बट ये सेपरेट एंट्री जो है ये सिर्फ आपके ग्राउंड फ्लोर के लोगों के लिए मिल रही है। आपके जो ऊपर के फ्लोर्स रहेंगे वहाँ पर आपके यहाँ पर रहेगा बालकनी का एक्सेस। एंड विंडो मैं आपको बता ही चुकी हूँ, विंडो की प्रेजेंस से आपके रूम में हमेशा natural air and natural light रहेगी। विद that इस तरफ हम देखें तो यहाँ पर रहेगी आपकी कबर्ड। जी हाँ, ये आपको कबर्ड इस रूम में प्रोवाइड की जा रही है, ये इंक्लूडेड रहेगी and same as it is cupboard आपको प्रोवाइड की जाएगी। With that let me take you to our room number two which is over here.
And here we are in our room number two, जिसका साइज मैं आपको सबसे पहले बता दूं तो ये रहेगा आपका दस बाई बारह स्क्वायर फीट के साइज में। बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस आपको यहाँ पे बेडरूम मिल रहा है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ इस बेडरूम का साइज है। आप देखिए कितना प्यारा है और कितना बड़ा इन्होंने बेड लगाया हुआ है। टेबल रखी हुई है, उसके बाद भी आपके पास काफ़ी ज़्यादा स्पेस बच रहा है मूवमेंट के लिए। इस वॉल पर देखें तो यहाँ रहेगा आपके लिए एल ई डी पैनल का स्पेस एंड पीछे रहेगी आपकी अटैच्ड वॉशरूम। तो पहले चलते हैं वॉशरूम में, और ये रहेगी आपकी अटैच्ड वॉशरूम। आप देख लीजिए, जैसी आप इसे देख रहे हैं सेम एज it is आपको प्रोवाइड की जाएगी पूरी फिटिंग्स के साथ। पूरी आपकी प्रीमियम फिटिंग्स यहाँ पे यूज की गई हैं। यहाँ पर रहेगा आपका वैनिटी, ये वैनिटी भी आपको प्रोवाइड की जाएगी। साथ ही साथ इस तरफ रहेगी आपके वेंटिलेशन पर्पस के लिए विंडो। एंड आप टाइलिंग देख लीजिए, जैसी आपको यहाँ पे फ्लोर की टाइलिंग दिख रही है, वॉल की टाइलिंग दिख रही है, सेम एज it is आपको प्रोवाइड की जाएगी। एंड इस तरफ हम देखें तो यहाँ पर रहेगी आपके लिए विंडो। इस विंडो के प्रेजेंस से अगेन आपके रूम में क्रॉस वेंटिलेशन होती रहेगी and natural air and natural light आती रहेगी। एंड यहाँ रहेगी आपके लिए कबर्ड। जी हाँ, ये आपको फुल लेंथ कबर्ड यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं। तो same as it is cupboard आपकी रहेगी सेकंड बेडरूम में, जिसमें कि स्टोरेज के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा स्पेस है। एंड अब इसी के साथ मैं आपको लेकर चलती हूँ हमारे थर्ड एंड फाइनल बेडरूम में। गाइज, अगर आप हमारे साथ अभी तक इस वीडियो में बने हुए हैं और आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर देना एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। एंड अब हम आ गए हमारे थर्ड एंड लास्ट बेडरूम में, जिसका अगेन मैं आपको सबसे पहले साइज बता दूं तो ये रहेगा आपका तेरह बाई तेरह स्क्वायर फीट के साइज में। बहुत ही अमेजिंग साइज आपको मिल रहा है इस बेडरूम में। कितना खूबसूरत यहाँ पर इन्होंने बेड लगाया हुआ है। ग्रे एंड व्हाइट कलर का बेड है जो कि बहुत ही एलीट एलीट लग रहा है, बहुत ही एलिगेंट लग रहा है। इस वॉल पर रहेगा आपके लिए एल ई डी पैनल का स्पेस। विद that इधर देखें तो यहाँ पर आपको बहुत ही ज्यादा खूबसूरत कबर्ड मिल रही है, वो भी स्लाइडिंग डोर्स के साथ। तो ये रहेगी आपकी फुल लेंथ कबर्ड, जिसमें कि स्टोरेज का तो बहुत ज्यादा अच्छा स्पेस है गाइज। और मैं इस तरफ आपको लेकर चलूं तो यहाँ पर रहेगी आपके लिए अटैच्ड वॉशरूम। तो ये है आपकी रूम की अटैच्ड वॉशरूम। तो टाइलिंग देखिए यहाँ की बहुत ही ज्यादा खूबसूरत यहाँ की टाइलिंग है। ग्रे कलर की आपकी वॉल पर टाइलिंग रहेगी, ब्लू कलर की आपकी फ्लोर पर टाइलिंग रहेगी। ब्लू कलर की ये जो टाइलिंग है ये बहुत ज्यादा अच्छी लग रही है। तो सेम एज it is आपकी अटैच्ड वॉशरूम रहेगी। यहाँ पर आपके लिए वैनिटी भी रहेगी, same vanity as it is आपको प्रोवाइड की जाएगी। पूरे वॉशरूम में आपकी प्रीमियम फिटिंग्स रहेंगी। एंड यहाँ पर रहेगा आपके वेंटिलेशन पर्पस के लिए एक विंडो। विद that इस तरफ हम देखें तो यहाँ पर मिल रहा है आपको बालकनी का एक्सेस। सो गाइज, ये ग्राउंड फ्लोर के लोगों के लिए एज अ यूटिलिटी एरिया का काम करेगा, बट जो आपके ऊपर के फ्लोर्स रहेंगे उनके लिए यहाँ पर बालकनी रहेगी।
So guys, this was all about this very beautiful apartment जिसका साइज था एक सौ अठारह गज। आपको ये अपार्टमेंट कैसा लगा हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। बात करूं अब मैं अपनी, तो मुझे अपार्टमेंट बहुत ज़्यादा पसंद आया है। बहुत ही अच्छी लोकेशन पर आपका ये अपार्टमेंट है। ये आपका सेक्टर एक सौ चौबीस ग्रेटर Mohali में है। यहाँ से आप इजीली चंडीगढ़ एंड Mohali जा सकते हैं। सिर्फ आपके पाँच मिनट के डिस्टेंस पर चंडीगढ़ एंड Mohali रहेंगे। साथ ही साथ आपको सभी नेबरिंग स्टेट्स का भी यहाँ से बहुत ही अच्छा एक्सेस मिल रहा है। तो बहुत ही अच्छा अपार्टमेंट है एंड बहुत ही अच्छी लोकेशन एंड कनेक्टिविटी है। अगर आप इस अपार्टमेंट को खरीदना चाहते हैं, आप इसे विजिट करना चाहते हैं, then screen पर दिए गए नंबर पर हमें कॉल कीजिए, हमारी टीम आपको असिस्ट करेगी। एंड इसी के साथ मैं आपसे मिलती हूँ किसी और वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.